RTOS टास्क नामांकन। RTOS में एप्लीकेशन को छोटे, अनुसूचीपूर्ण तथा अनुक्रमिक प्रोग्राम इकाइयों में तोड़ दिया जाता है। इन इकाइयों को टास्क कहते हैं, जो क्रियान्वयन की मौलिक इकाई होते हैं। ये तीन समयबद्ध लक्षणों द्वारा नियंत्रित होते हैं, विमोचन समय यानी रिलीज़ टाइम, समय रेखा यानी डेडलाइन तथा क्रियान्वयन समय यानी एग्जीक्यूशन टाइम। विमोचन समय यानी कि रिलीज़ टाइम का तात्पर्य उस समय से है जहाँ से टास्क का क्रियान्वयन शुरू हो जाता है। समय सीमा यानी कि डेडलाइन का तात्पर्य उस समय से है जहाँ टास्क समाप्त हो जाना चाहिए। क्रियान्वयन समय यानी कि एग्जीक्यूशन टाइम का तात्पर्य वो समय जो टास्क के क्रियान्वयन में लगता है। प्रत्येक टास्क निम्नलिखित स्टेट में हो सकते हैं। निष्क्रिय अवस्था यानी डॉर्मेंट। टास्क को कंप्यूटर समय की आवश्यकता नहीं होती। तत्पर या तैयार यानी रेडी। टास्क सक्रिय अवस्था में जाने के लिए तैयार है और प्रोसेसर समय की प्रतीक्षा में है। सक्रिय या एक्टिव। टास्क क्रियान्वयन में है। प्रसुप्त यानी सस्पेंडेड। टास्क को अस्थायी रूप से रोक कर रखा गया है। विचाराधीन या पेंडिंग। टास्क संसाधन की प्रतीक्षा में है। एक टास्क ऑब्जेक्ट को इन सब कंपोनेंट्स के समूह से परिभाषित किया जाता है। टास्क कंट्रोल ब्लॉक यानी टीसीबी। टास्क टीसीबीज का उपयोग इसके कॉन्टेक्ट्स को याद रखने के लिए करता है। टीसीबीज डाटा स्ट्रक्चर हैं जो रैम में स्थित होते हैं तथा सिर्फ़ RTOS द्वारा एक्सेस होता है। टास्क स्टैक, ये रैम में स्थित होते हैं और स्टैक पॉइंटर द्वारा एक्सेस होते हैं। टास्क रूटीन, प्रोग्राम कोड जो रोम में स्थित होते हैं।